आज के यारोग criterion सभा में हम तीन तरा के बहुत ही बहुमुल, बहुत इलावकारे और अशदी फोधों को लेकर क्या आये हैं ये अब पोधह दाइने हाथ में इसको मकवय करते हैं ये इनीम है और ये सीसम है और एक हे पीपल तो मैं सबसे पहले आपको ये सीसम के बारे में बताने का प्रयास करूँगा जिस माता में बहने बैठी हैं किसी को यदि लिकूरिया हुआ हो सफेद पानी हो या लाल पानी निकलता हो अगर भासे से तो आप सिसम के पत्टे का यदि आप एक कही दिन इस्सिमाल करते हैं शुबर खाली पेट में, साथ साथ पत्टे को मित्री के साथ मिला कर, जाडा के दिनों में एक यदो खाली मित्री मिला करके, तो लिकोरिया जड़ से समाप्त हो जाता है, भी पर्षूत की समस्या हो, आपको यह मकोई के बारे में बता रहा हूं कि मकोई भी आप लोग बच्पन से देखते हैं बहुत इसे खाते भी है पक जाने पर मीठा लगता है पका हुआ फल पका हुआ फल इसका सेवन करेंगी तो उनको जीमोगलोबिन बढ़ता है और इसका पंचांग जड़ से लेकर के पूरे पत्ते को यह आप इसका सेवन करेंगे पीस करके एक चमच या दो दो चमच रस तो घैस कब से लेकर के आप समस्या और जिन दो लिवर खराब है फैटी वाले बटाइटी जॉन्डी से उनकी लिए भी मकोई बहुत इलावकारी है फिर इसके बाद हम नीम एक पूदा लेकर किया है यदि किसी को सोगर खिक नहीं हो रहा हो तो पाच-पाच पत्ता नीम का लेंगे साथ ही साथ आप यदि किसी को चर्म रूख हुआ है खुन खरा तो इससे उपर ही हिस्से का ठीक हो जाता है किसी को यदि ब्लेडिंग ज्यादा होता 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 है मासिक धर में या आपको जो अर्थ हो जाता है बाऊसीर हो जाता है उसमें भी तो पीपल का कुमल पत्ते का चारबाच पत्ते का रस लेंगे तो आप उससे ब्लेडिंग बन कर सकते हैं या जिनको नक्सिर हो जाता है कान नाक चेग्धं निकलता है उनकों फीजय आप 30 चास जुन नाक में डाल देंगे तो नक्सिर ठीख हो जाता है तो मैं आपके पीच में ये चार्परकार के जड़ी बूटियों को लेकर आया था ये हमारे सदियों से हमारे गाउं में रहते हैं हम इसके लाग के वारे में नहीं जानते हैं और हम दवाई के लिए डॉक्टर के अभड़कते रहते हैं दिर भर का कवाई हम लोग डॉक्टर के हाँ दवाउं में इस्पतालों में बिर्द कवाते हैं तो आपसे निवेदन है कि कल सुबा आप आपके जो प्रात्मिक भी जाले हैं वहाँ पर हम लोग पाज दियों से योग सी विज़े बज़े से सुरू करते हैं आप सभी ग्रामवासी अपने साथ दो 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 एक सी ले करके आएं और देड़ घंटा वहाँ योग सीखेंगे और सांज को फिर हम लोकल इसी तीन चार बज़े आ करके और जड़ी बुटी के बारे में बताएंगे ताकि गाहों का एक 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 वेक्षी बीमारी कोई बीमारी से ग्रसित ना हो और गाहों में कोई रोग ना हो रोग कलंक है और इस कलंक को मिटाने के लिए हम लोग आए हैं तुबा में योग और साम को जड़ी बुटी के बारे में आरोग ज़वा के रूप में इसलिए पूरे ताक़ के साथ उस्ता के साथ आप रोगत भी आईए और आपका कल्यान होगा हम लोग उस लेकर बता करके ही जाएंगे उस लेकर के जाने वाले नहीं है इसलिए भ्यमुक्त हो करके आप निर्भय होकर ज्यानत के साथ इस कार्चा में भाग ले जय हिन जय भारत